भारतीय जनता पार्टी की पूरी तैयारी है जी। हम इस घोषणा से पहले से भी अपने संगठन को मजबूत करने की तरफ हमने बहुत कंसंट्रेट किया है और आज भारतीय जनता पार्टी है जो बूथ समितियों से लेकर नीचे वोटर लिस्ट के साठ वोटरों पर पन्ना कमेटियां बनाने तक में हमने अपना काम पूर्ण किया है। आज भारतीय जनता पार्टी का संगठन जो है वो बहुत सशक्त है और कार्यकर्ता जो है उसका मोराल बहुत हाई है और हम लोग लगातार गतिमान है। हमारे, हमने सब जगह पे संगठन की जो गतिविधियां हैं उसको बहुत बढ़ाया है और आज उस संगठन के आधार पर और पिछले छः साल में जो नगर निगम में हमने काम किए हैं या प्रशासन में पिछले सात साल में जो काम किए हैं, उस विकास के एजेंडे को लेकर है हम चुनाव लड़ने जा रहे हैं। और मैं पूर्ण विश्वास के साथ कह रहा हूँ कि हम पैंतीस की पैंतीस सीटों पर इस बार भारतीय जनता पार्टी अपना परचम लहराएगी। पिछली बारी हमने बाईस सीटें लड़ी तो इक्कीस जीते थे, इस बार वो एक सीट की कमी भी रहने नहीं देंगे और पैंतीस की पैंतीस सीटें हम जीतेंगे। ऐसा जी कि जो सवाल बनाना इसको चाहते हैं, मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि आज अगर ये रेटिंग की बात कर रहे हैं तो इस रेटिंग के पीछे जो आप अगर आप देखें जो पैमाने हैं इस रेटिंग के लिए, उसमें गार्बेज प्रोसेसिंग प्लांट भी होता है, उसमें डंपिंग ग्राउंड भी होता है, जिसमें हमें सबसे हम ज़्यादा पिछड़े हैं, जिसकी वजह से आई ये रैंकिंग आई है। और उसके लिए कहीं ना कहीं पूर्णता, मैं कहीं ना कहीं नहीं, पूर्णता कांग्रेस पार्टी दोषी है, पवन कुमार बंसल दोषी है। जब ये गार्बेज प्रोसेसिंग प्लांट को लगाने का ग्लोबल टेंडर कॉल किया गया, सोलह दुनिया भर की कंपनीज आई, उस वक्त पवन बंसल जी ने नगर निगम के सदन में उन सोलह की सोलह कंपनियों को दरकिनार करते हुए एक सीमेंट बनाने वाली कंपनी जिसको कि गार्बेज प्रोसेसिंग का कोई तजर्बा नहीं था, उसको ये टेंडर अलॉट किया और बिना किसी टेंडर प्रोसेस के अलॉट किया। और आज उसी वजह से ये जो शहर में नसूर बना हुआ है, ये कांग्रेस पार्टी की पैदाइश है। इस कारण से। लेकिन भारतीय जनता पार्टी जब से सत्ता में आई, हमने जेपी कंपनी को बाहर का रास्ता दिखाया, बहुत सारी लिटिगेशन में एनजीटी तक हम लड़े, उसके बाद हमने प्लांट टेक ओवर करके उनको बाहर निकाला है और वहाँ जाके देखा है कि प्लांट की जो कैपेसिटी है वो साठ सत्तर टन, पाँच सौ टन तो है ही नहीं, साठ सत्तर टन थी और उससे कूड़े का पहाड़ खड़ा होता रहा। तो आज आईआईटी रोपड़ के साथ जो है वो डीपीआर उन्होंने बना दी है। अभी आचार संहिता के कारण हम टेंडर नहीं लगा सकते, जनवरी में ये टेंडर लगेगा और उसके बाद एक साल के अंदर अंदर ये है प्लांट वर्किंग शुरू करेगा। देखिए जी कि चुनावी फ़ायदे के लिए ना तो प्रधानमंत्री जी कोई फैसला लेते हैं, वो देश हित में। उन्होंने एक बात कही थी कि किसानों के हित में हम ये बिल लाए थे और देश हित में इसको वापस ले रहे हैं। अब हर चीज़ का, हर मुद्दे का कोई चुनावी फ़ायदा भी होता है, नुकसान भी होता है, लेकिन पार्टी जो भी कोई फैसले लेती है वो देश हित में लेती है। और चंडीगढ़ में भी वैसे तो पहले से ही कोई इन जो तथाकथित किसान आंदोलन है इसका कोई बहुत प्रभाव नहीं था। भारतीय जनता पार्टी का चंडीगढ़ के तेईस के तेईस गांवों में आधार मजबूत है, चाहे वो कारपोरेशन के चुनाव थे पिछले, चाहे लोकसभा में हमें भारी बहुमत पड़ा। आज भी हमारे कार्यकर्ता वहाँ सक्रिय हैं।
हमें वहाँ से भारी समर्थन मिल रहा है। तो मैं समझता हूँ कि इसका कोई बहुत ज़्यादा जो है वो पहले भी प्रभाव नहीं था और अब तो बिल वापस होने के बाद से बिल्कुल भी वो नेग्लिजिबल हो जाएगा। मैं चंडीगढ़ की जनता को यही कहना चाहता हूँ कि हम एक जो डॉक्यूमेंट के रूप में हमने पिछले छः साल में जो काम किए, सात साल में जो प्रशासन में हमारी एमपी की रहनुमाई में काम हुए, उसकी हम डॉक्यूमेंट एक लेके आ रहे हैं। पचास बड़े प्रोजेक्ट हम एक बुकलेट की शेप में लेके आ रहे हैं और वो हमारा रिपोर्ट कार्ड है, वो चंडीगढ़ के हम घर घर तक पहुंचाएंगे। उस रिपोर्ट कार्ड के आधार पर और इस विकास को जो भारतीय जनता पार्टी ने गति दी है वो तय करें और कंपैरिजन करें। चौदह साल कांग्रेस के नगर निगम में, पंद्रह साल इनके मेंबर पार्लियामेंट के और हमारे छः साल और सात साल, इसका कंपैरिजन जनता करेगी। और मुझे पूर्ण विश्वास है कि जैसे 2016 में, 2014 में, 2019 में जनता ने भारतीय जनता पार्टी को अपना आशीर्वाद दिया और कांग्रेस को जो है वो चलता किया था, इस बार तो कांग्रेस को जो है वो बिल्कुल मैं समझता हूँ कि 35 की 35 सीटें जिताकर वो भारतीय जनता पार्टी का परचम लहराएंगे और कांग्रेस का जो है वो सफाया होगा।